धान की फसल से अच्छी उपज लेने के लिए हमें कितना नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम प्रयोग करना चाहिए और कब कितनी मात्रा में प्रयोग करना चाहिए, आज मैं इसी बात पे चर्चा करूंगा। और अगर धान में नाइट्रोजन की या फास्फोरस की या पोटेशियम की कमी होती है तो उपज में भी बहुत ज़्यादा कमी आती है। इसलिए हमको जो इसकी रिकमेंडेड डोज है, जो संस्तुत मात्रा है, वो उसका हमें प्रयोग करना चाहिए ताकि हमें इससे अच्छी उपज मिल सके। अगर हम धान की बात करें तो धान में अगर हम धान गेहूं फसल चक्र ले रहे हैं तो उसमें धान की डोज अलग होगी। अगर हम हाइब्रिड राइस संकर धान ले रहे हैं तब उसमें N P K डोज अलग होगी। और अगर हम सेंटेड राइस सुगंधित धान ले रहे हैं, बासमती टाइप का जो धान है जिसमें सुगंध है, उसमें डोज अलग होगी। तो आप इस जब पूरे वीडियो को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अलग-अलग धान के लिए हमें अलग-अलग N P K की मात्रा का प्रयोग करना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं, अगर हमारे पास धान गेहूं राइस वीट सिस्टम है और इसमें हम धान को लगातार उगा रहे हैं और अच्छी उपज हम ले रहे हैं, तो इस ऐसे केस में जो नाइट्रोजन है जिसे मैं N लिख रहा हूं और फास्फोरस जिसे मैं P two O five लिख रहा हूं और पोटेशियम जिसे मैं K two O लिख रहा हूं, देखिए फास्फोरस P two O five में दिया जाता है, लिखा जाता है, और पोटेशियम K two O रूप में लिखा जाता है। और इसकी जो मात्रा है वो किलोग्राम प्रति हेक्टर है, ये किलोग्राम प्रति हेक्टर में। तो जो अच्छी उपज हमें लेनी है और ये सिस्टम हम फॉलो कर रहे हैं, तो ऐसे केस में हमें नाइट्रोजन 150 किलोग्राम प्रति हेक्टर देना है, फास्फोरस हमें 60 किलोग्राम प्रति हेक्टर देना है और पोटेशियम हमें 40 किलोग्राम प्रति हेक्टर देना है। ये उर्वरक की बात नहीं हो रही है, यूरिया, डीएपी, एसएसपी या एनपीके जो आते हैं उसकी बात नहीं हो रही है, ये केवल इन पोषक तत्वों की बात हो रही है। फिर उन पोषक तत्वों को खाद के अनुसार बदल लिया जाता है, फिर हम खाद की कैलकुलेशन करते हैं, वो गणना अलग होती है। आपको पहले समझना है कि नाइट्रोजन कितना जाता है, फास्फोरस P two O five कितना चाहिए, पोटेशियम कितना चाहिए, ये मात्रा है, लेकिन ये मात्रा हेक्टर की है। एकड़ में आप इसको बदल सकते हैं। एकड़ की अगर मैं बात करूं तो ये एकड़ में बदल जाएगा, 60 किलोग्राम हो जाएगा, ये 24 किलोग्राम हो जाएगा और ये 16 किलोग्राम एकड़ का हो जाएगा। ये हमारा है जो सामान्यतः हम जो धान ले रहे हैं। लेकिन अगर हमारे पास हाइब्रिड राइस है, अगर हम हाइब्रिड ले रहे हैं, संकर धान अगर हम ले रहे हैं, तो ऐसे केस में जो नाइट्रोजन है वो तो 150 ही रहेगी, फास्फोरस 60 ही रहेगा, लेकिन ये जो पोटाश है ये बढ़कर के 60 किलोग्राम प्रति हेक्टर हो जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि अगर आप हाइब्रिड राइस ले रहे हैं तो यहां आपको नाइट्रोजन उतना ही रखना है, 150 150, फास्फोरस 60 60, लेकिन पोटेशियम की डोज आपको बढ़ा देनी है, बढ़ा करके 60 किलोग्राम प्रति हेक्टर रख देनी है। तो ये आप बिल्कुल ध्यान रखें, क्योंकि हाइब्रिड राइस का प्रोडक्शन भी ज्यादा होता है, उसकी पोटेशियम रिक्वायरमेंट ज्यादा होती है, उसमें स्टार्च ज्यादा बनता है, तो हमें पोटेशियम भी ज्यादा देना पड़ेगा। अगर धान में पोटेशियम अगर हम कम देंगे तो जो बीज जो अच्छा नहीं बनता है, छोटा रह जाता है। तो धान में अच्छा बीज हमें मिले, मोटा बीज मिले, मतलब अच्छी तरह से भरा हुआ मिले, बालियां पूरी भरी हुई मिले, तो उसके लिए जरूरी है पोटेशियम हम अच्छी मात्रा में दें, जो रिकमेंडेड है वो दें, क्योंकि जो धान का जो बीज है उसमें स्टार्च बहुत बनता है और स्टार्च बनने के लिए पोटेशियम जरूरी है। इसलिए आप पोटेशियम का ध्यान बहुत रखें। अगर आप पोटेशियम नहीं देंगे तो बाली छोटी जाएगी, उसमें दाना भी बहुत कम पड़ेगा और अधिकतर बाली में दाना पड़ेगा ही नहीं या बहुत छोटा पड़ेगा, तो इससे उपज हमारी कम हो जाती है। तो खाली बालियां निकलती हैं, दाना बहुत छोटा बनता है। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है, जहां हम पोटेशियम नहीं देते हैं वहां दाना बहुत छोटा रह जाता है। यही कारण होता है जिन क्षेत्रों में पोटेशियम नहीं दे रहे हैं या बहुत कम दे रहे हैं तो पौधा तो अच्छा होता है, लेकिन जब हम उसकी धान में से बालियों में से दाना निकालते हैं दाना बहुत कम निकलता है या निकलता ही नहीं है, खाली बालियां रह जाती हैं। तो पोटेशियम आपको ध्यान रखना है, देना है। और हाइब्रिड राइस में जो संकर धान है, जो संकर, हिंदी में हाइब्रिड को संकर कहते हैं, संकर धान में आपको इसकी मात्रा बढ़ा करके 60 कर देनी है 40 से। तो एकड़ में ये 60 किलोग्राम हो जाएगा, एकड़ की बात करें तो 60 हो जाएगा, ये 24 हो जाएगा, ये भी 24 किलोग्राम प्रति एकड़ हो जाएगा। अगर हम बात करें जो सुगंधित धान हमारा होता है, जिसमें बासमती आती है, जो सेंटेड राइस है हमारा, सुगंधित धान में हमको क्या करना होता है, नाइट्रोजन हमें कम देनी होती है। नाइट्रोजन बहुत ज्यादा देंगे तो ये इनकी लॉजिंग हो जाती है, गिर जाती है और हमें उपज बहुत कम मिलती है। तो इसलिए इसमें जो नाइट्रोजन वो 100 ही देनी है, 150 नहीं देनी है, इसमें 100 ही देनी है। फास्फोरस 60 देना है और पोटेशियम 40 देना है। तो आपको हाइब्रिड में तो फास्फोरस बढ़ाना है, सॉरी पोटेशियम बढ़ाना है, लेकिन सेंटेड राइस में आपको ये 100 कर देना है। इस बात को ध्यान रखें। इसमें आप सेंटेड राइस में नाइट्रोजन बहुत ज्यादा देंगे नुकसान हो जाएगा, इसलिए इसमें 100 किलोग्राम प्रति हेक्टर ही देंगे, मतलब 40 किलोग्राम प्रति एकड़ ही आप देंगे, देना चाहिए, नहीं तो इसमें हमें नुकसान हो जाएगा। तो ये मैंने आपको बताया धान का जो जो अच्छी वैरायटी है उसमें हमें कितना देना है, 150 60 40 देना है हेक्टर का। हाइब्रिड में आपको पोटेशियम बढ़ा देना है, 150 60 60 देना है। सेंटेड राइस में 100 60 40 देना है। ये किलोग्राम प्रति हेक्टर है और एकड़ में आप इसको बदल सकते हैं, एक हेक्टर में 2.5 एकड़ होता है। अब मात्रा आपको कितनी कितनी देनी है, देखिए जो फास्फोरस और पोटेशियम है ये तो सारा का सारा आप बुआई के समय दीजिए, चाहे कोई भी फसल हो, धान हो, गेहूं हो, मक्का हो, उसमें फास्फोरस पोटेशियम सारा का सारा बुआई के समय देना चाहिए। तो पूरा का पूरा फास्फोरस पोटेशियम आप बुआई के समय, यहाँ मतलब आप ट्रांसप्लांटेड राइस है तो जब आप खेत तैयार कर रहे हैं तो उस समय आपको दे देना चाहिए, रोपाई से पहले आप इसको दे दें। रोपाई वाला धान है तो ये आपको इसमें दे देना है। तो ये आपको ध्यान रखें, फास्फोरस पोटेशियम पूरा हमको ट्रांसप्लांटिंग कर रहे हैं, जो खेत तैयार कर रहे हैं उस समय हमको दे देना है। नाइट्रोजन पर हमको विशेष ध्यान देना है। देखिए नाइट्रोजन के बहुत ज्यादा नुकसान होते हैं, नाइट्रोजन को 3 या 4 भागों में देना चाहिए। तो आप ऐसा कर सकते हैं कि नाइट्रोजन को वन थर्ड, वन थर्ड तीन भागों में दे सकते हैं। तो वन थर्ड भाग आप कब दीजिए, जब आप बुआई मतलब जब आप रोपाई से पहले जब आप खेत तैयार कर रहे हैं उस समय दे दीजिए। और 1/3 भाग आप तब दीजिए जब इसमें टिलर निकलने हो, कल्ले निकलने की अवस्था आ रही है, एक्टिव टिलरिंग हो रही है, क्योंकि कल्ले अच्छे निकलेंगे तो उपज भी अच्छी मिलेगी, तो वहां नाइट्रोजन की रिक्वायरमेंट ज्यादा होती है। तो ये स्थिति करीब हमारी 25 से 30 दिन बाद आ जाएगी, रोपाई के 25 से 30 दिन बाद आएगी ये। और जो ये वन थर्ड है तो बाली निकलने से पहले, जस्ट पहले, बाली निकलने से ठीक पहले की अवस्था में नाइट्रोजन की जरूरत होती है ताकि बाली अच्छी रहे, लंबी रहे, मजबूत रहे, तो तब आप ये दे सकते हैं। तो ये 45 से 50 दिन बाद बुवाई के, आ, मतलब यहाँ रुपाई के 45 से 50 दिन बाद रुपाई के आप दे दें, इस तरह से दे सकते हैं। ये बीच में इसको हम डोज को थोड़ा सा कम करके इसके बीच में भी डाल सकते हैं, थोड़ी इधर से हम कम करके यहाँ पे भी नाइट्रोजन के बीच में हम डाल सकते हैं, 30-35 दिन पे भी डाल सकते हैं। तो इसको हम चार भागों में भी बांट सकते हैं, एक बट्टा चार, एक बट्टा चार, एक बट्टा चार, एक बट्टा चार, पच्चीस पच्चीस परसेंट करके भी दे सकते हैं, तैंतीस तैंतीस परसेंट करके भी दे सकते हैं। तो अगर पच्चीस पच्चीस परसेंट करके देते हैं तो पच्चीस परसेंट यहाँ दे दीजिए, बुआई के समय दे, रुपाई के समय दे दीजिए, पच्चीस परसेंट बीस से पच्चीस दिन पे दे दीजिए, पच्चीस परसेंट तीस से पैंतीस दिन पे दे दीजिए, और बाकी की पच्चीस परसेंट पैंतालीस से पचास दिन के बाद दे दीजिए। तो ये आपका नाइट्रोजन का अच्छा उपयोग होता है। तो आप इसको चार भागों में दे सकते हैं और तीन भागों में भी दे सकते हैं। कोशिश ये करें कि हम चार भागों में दे दें, ये एक सामान्य होता है, लेकिन इसको हम चार भागों में कर दें तो ये अच्छा रहेगा। एक बट्टा चार, एक बट्टा चार, पच्चीस पच्चीस परसेंट मतलब हम इसको दे सकते हैं, तो हमें बहुत अच्छा इसके रिजल्ट्स मिलेंगे। लेकिन आपको यहाँ तक सारी नाइट्रोजन आपको 45 से 50 दिन तक दे देनी चाहिए, जो कि बाली से निकलने की पहले की अवस्था है। बाली निकलने के बाद देंगे आप कोई खाद तो उसका बहुत ज्यादा प्रभाव नहीं आता है। तो 50-55 दिन पे ये बाली निकलनी शुरू होती है, निकलने की अवस्था आएगी, उससे पहले ही आपको ये दे देना है। तो इस तरह से आप नाइट्रोजन का मैनेजमेंट करेंगे तो आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो इसी तरह के लेक्चर्स को देखने के लिए आप कृषि किसान प्लेलिस्ट देखिए, और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।